क्या कुछ ऐसे इसका भी डेटा है कि कितने बार चुनाव आयोग ने आप लोगों को नोटिस जारी किया या उनको नोटिस जारी किया, उस पर एक्शन हुआ हो?
नहीं, हमको भी नोटिस आए। आप जानते हैं कि हमने एक शिकायत की थी प्रधानमंत्री के खिलाफ, उस संदर्भ में उन्होंने प्रधानमंत्री को तो नोटिस नहीं भेजा, राहुल जी को भी नहीं भेजा, पर राहुल जी निशाना तो थे, पर खड़गे जी को नोटिस आया और वहाँ नड्डा जी को नोटिस गया। पर जो हमारी शिकायत थी, जो चौदह हमने प्रधानमंत्री व्यक्तिगत रूप से हमने प्रधानमंत्री की भाषा के खिलाफ और उनके चुनाव प्रचार के खिलाफ जो हमने शिकायत की थी, उस पर कोई उन्होंने कार्रवाई नहीं की। अफसोस के साथ कहना पड़ता है, हम बार बार हर हफ्ते हम चुनाव आयोग से मिला करते थे और हम उनसे गुजारिश करते थे कि इस पर कार्रवाई हो, पर अफसोस की बात है कि 117 टोटल कुल मिलाकर 117 शिकायतें हैं, उनमें से 14 सीधे प्रधानमंत्री से जुड़े हुए।
जयराम जी, आप लोगों ने शिकायत की थी कि प्रधानमंत्री का
आ, एक और बात मैं कहना चाहता हूं, ये जो 117 शिकायतें हैं ये एआईसीसी की तरफ से शिकायतें हैं। हमारे जो पीसीसी हैं, Tripura PCC, Assam PCC, UPCC, Rajasthan PCC, वो अपना शिकायत अपने चुनाव आयोग में करते थे। ये सेंट्रल इलेक्शन कमीशन यानी स्टेट चुनाव आयोग नहीं, यहाँ के चुनाव आयोग एआईसीसी की तरफ से हमने 117 शिकायतें की हैं। ये 77 दिन का आंकड़ा है। पहला शिकायत हमने 13 तारीख मार्च को किया था और आखिरी शिकायत हमने 30 तारीख को, ये आप जानते हैं, ये गहरे चिंतन को लेकर हमने किया है।
सर जयराम जी, जो आपने आखिरी शिकायत की थी तीस तारीख को, उसमें आपने अपील की थी, चुनाव आयोग से मांग की थी कि प्रधानमंत्री के मौन व्रत के लाइव टेलीकास्ट पर रोक लगाई जाए और ये चुनाव आयोग का मतलब चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन है, लेकिन चुनाव आयोग ने माना कि ये चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन नहीं है। इसको कैसे देखते हैं आप? चुनाव आयोग ने सीधे खारिज किया।
इस पर कोई हमने हमने मैं आपको पढ़कर सुनाता हूं कि हमने शिकायत की थी प्रधानमंत्री के खिलाफ, ये complaint against the meditation trip of Mr. Modi taking place from 30th May 2024 to July 1st, 2024 as a way of indirectly violating the silence period to continue his campaign. तो इसको लेकर हमने शिकायत की थी, पर अभी तक इस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
नहीं नहीं, हम, हमको कुछ जानकारी मिली नहीं है। चुनाव आयोग ने स्वीकारा हमारी शिकायत को, पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। हर एक शिकायत के खिलाफ जो कार्रवाई की गई है उसकी जानकारी मैंने आपको दी है।
जयराम जी,
चौदह शिकायतें हैं प्रधानमंत्री, ये पहली बार कभी नहीं हुआ ऐसे हमारे चुनाव के इतिहास में। पहली बार प्रधानमंत्री के प्रचार के खिलाफ चौदह शिकायत हमने की है, पहली बार।
जय जयराम जी, आप सीधे तौर पे ये कह सकते हैं कि आप चुनाव आयोग पे सवाल उठा रहे हैं।
2004 में चुनाव 20 दिन के अंदर हुए। पहला सवाल तो उठता है, 42 दिन क्यों लगे? डिजिटल इंडिया बन गया, स्टैंड अप इंडिया बन गया, सब इंडिया बन गया। 2004 में 20 दिन लगे थे चुनाव खत्म करने के लिए, इस बार 42 दिन लगे हैं। कुछ कारण होंगे, हमें तो पता नहीं है, पर यह भी एक सवाल है। जिस तरीके से हमने शिकायत की है, जिस मात्रा में हमने शिकायत की है और किस तरह से उन्होंने कार्रवाई नहीं की है, इस पर भी सवाल उठते हैं। हमने मई 2000, मई 2023 से चुनाव आयोग से टाइम मांगा था वीवीपैट को लेकर, उस पर भी चुप्पी थी, हमें, हम मिल नहीं पाए। और आप जानते हैं कि हमारे दबाव के कारण चुनाव आयोग ने जो जानकारी उनको देना चाहिए था, जब चुनाव खत्म होता है एक दिन के अंदर या दो दिन के अंदर, पहले चरण की, की जानकारी 11 दिन के बाद उन्होंने दिया, आप जानते हैं, और सुप्रीम कोर्ट को भी कहना पड़ा। तो कई सवाल उठते हैं चुनाव आयोग के व्यवहार पर। चुनाव आयोग एक संवैधानिक संस्था है, हम चुनाव आयोग का बहुत सम्मान करते हैं, पर अफसोस की बात है कि इस बार निष्पक्षता हमें दिखाई नहीं दिया।
सुप्रिया जी, एक सवाल इधर से है। सुप्रिया जी, आज कुछ जगहों पे ये खबर छपी है कि आपके शायद संज्ञान में आया होगा कि गार्जियन अखबार ने ये खबर लिखी है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे अपोजिशन के रीच को रेस्ट्रिक्ट करने के लिए इस पूरी चुनावी प्रक्रिया के शुरू होने से पहले सरकार ने या तो कोई डील किया या उनको दबाव में लाया, बावजूद इसके जो परफॉर्मेंस आप लोगों का रहा और ये जो खबर आई है, इसको लेकर आप क्या कहेंगे?
मैं सबसे पहले तो ये कहूँगी कि मुझे गार्जियन अखबार की खबर का जो संज्ञान है वो मिला सवेरे। मैं ना इसका खंडन कर सकती हूँ, ना इसकी पुष्टि कर सकती हूँ, क्योंकि मेरे पास ऐसे कोई सबूत नहीं है। लेकिन असलियत यह है कि जो सप्रेशन होता है विपक्षी नेताओं के सोशल मीडिया अकाउंट्स के साथ, विपक्ष के सोशल मीडिया अकाउंट्स के साथ, वो पूरी तरह से साफ दिखता है। लेकिन उसके बावजूद भी अगर हम पांच पांच छह छह गुना हमारे इंप्रेशंस, हमारी रीच, हमारे व्यूज बीजेपी से कहीं बेहतर है, जबकि हमारे फॉलोअर्स उनसे कम है, क्योंकि हमारे रियल फॉलोअर्स हैं, हमारे बॉट्स नहीं है, तो ये अपने आप में एक कहानी बयां करता है। इसमें कोई दुरेज नहीं है मुझे कहने का कि विपक्ष के तमाम जो अच्छे अकाउंट्स थे, जो, जो अकाउंट्स हमारे समर्थक, समर्थकों के थे, जो हमारी पार्टी का हिस्सा भी नहीं है, जो वॉलंटियर्स होते हैं, उनको सस्पेंड करने का, उनको अकाउंट रिस्ट्रिक्ट करने का, उनको इंडिया में बैन करने का लगातार इस सरकार ने काम किया। और सिर्फ इसलिए किया क्योंकि कोई किसानों की बात कर रहा था, कोई लोकतंत्र की बात कर रहा था, कोई कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर रहा था। मेरे पास खुद मेल आया ट्विटर से और उसमें था कि आपने, मैंने कुछ कॉन्स्टिट्यूशन पे बोला था, उन्होंने कहा आप इस पे नहीं बोल सकते, आपको ये रिस्ट्रिक्ट है। मैंने नहीं हटाया, वो आपको रिस्ट्रिक्ट करनी है रीच मेरी रिस्ट्रिक्ट करिए। पर मेरा अपना मानना है कि जिस तरह से सरकार दखल अंदाजी करती है, जिस तरह से सरकार सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को मैनिपुलेट करने का, जिस तरह से ministry of IT and information लिखती है चिट्ठियां इन प्लेटफॉर्म्स को, वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। और वो कई बार उन्होंने खुलकर सामने आकर भी कहा है कि ऐसा ऐसा लिखकर आया है, हम इससे सहमत नहीं है, लेकिन क्योंकि सरकार की ओर से लिख के आया है, हमें इस अकाउंट को बैन करना पड़ रहा है। लेकिन उसके बावजूद भी अगर हम इतना।